नमस्ते दोस्तों सनी टायर वाला में आपका स्वागत है आए आज आप लोग को कुछ हम नया दिखाते हैं यह टूब्लोस टायर है और इसमें हवा निकल जा रहा है और इसका पंचर चेक करने पर कहीं भी नहीं मिल रहा है आए देखते हैं कि कैसे हवा निकल जा रहा है आए अब इसको हम चेक करते हैं और देखते हैं क्या दिकत है इसमें कहां कमी है कहां से हवा निकल रहा है इसको अच्छी तरह से चेक करेंगे कर दों आखीर हवा के से निकल रहा है निकलने का जगह तो ऐसे बहुत है इसमें नलकी है बेल्व रहा है साइड से रिंग भी है दिंग के साइडसे जो बीट है बीट के जगह से भी हवा कभी-कभी निकलता है लेगिन हां उसको चेक करने से पता चलेगा इसी में ये टायर आया हुआ है कहीं मिश्थी की बता रहे थे कि इसमें ट्यूब डालना पड़ेगा लेगिन नहीं बीना ट्यूब डाले भी ठीक हो जाता है पस आइडिया होना चाहिए और थोड़ा सा बनाने का तरकीब मालू होना चाहिए इसे बहुत कम देखने को मिलता है ये रोख कोई कोई टायर में आजाता है और यह लिख होने का कारण भी होता है आखिर से लिख क्यों हो होता है इसके पीशे भी कारण है कि और ये कारण में आपको बताऊंगा कि आखिर यहां से लिक क्यों होता है दिन के वगल से यानि बीड के वगल से क्यों लिकेज हो जाता है। देखिए हावा किस प्रकार निकल रहा है एक तरफ तो चेक कर लिए अब दूसरा तरफ चेक करेंगे कि इधर से भी लिकेज है या एकी साइड है कोई कोई टायर में एकी साइड लिकेज राता है किसी किसी टायर में दुनों तरफ हो जाता है देखिए देखिए इधर भी लि लिकेज कर गया है. उस साइड भी है और ईस साइड भी है. बल बताजिए जब भीट के दोनों तरब से लिक है तो इसमें हावा कहा से ठारबाएगा. और टायर में पंचर चेक करेंगे तो पंचर तो है नहीं कgar ये तो भीट के साइड घुर बल जाए. पंचर कहां से मेल गया इसलिए इसको बारिकी से चेक करें, पानी की मदद से बीट फे डालके गूमा गूमा के बारिकी से चेक करें और इसका जो यह पंचर है वो पकड़ें अब इसको मसीन के मदद से इसको बीट को छोड़ाएंगे दोनों तरफ का वीट छुड़ा के तब इसको अशी तरह से सफाई करेंगे सफाई करके ही इसको बनता है कोई विशेश इसमें तजुर्बा नहीं लगाना पड़ता है चलिए अब आपको हम बताते हैं कि ये वीट की जगा से लिकेज के हो जाता है कभी कभी टायर में क्या होता है कि हावा कम होने की वज़ा से यानि कम हावा पे टायर को लोग चलाते हैं और जब कम हावा पे टायर चलता है तो टायर दबने लगता है और दबने के उपरांत इसका बीट जो है निचे से फैलता है और जब फैलता है और गाड़ी जब चलती है तो उसमें जितना भी नीचे से दोल है या जो छोटे-छोटे कण होते हैं मिटी का वो जाके रिंग में फहुंच जाता है और जब वो रिंग में फहुंच जाता है तो आगे चलके क्या करते हैं कि आगे चलके हम हावा डरवा लेते हैं और वो कण उसी में अटका रहता है निकलता नहीं है हावा के प्रेसर से रिंग के साइड में यानि वीट पे दब जाता है और वो जो दब जाता है तो धीरे धीरे कुछ दिन में वहां से जगह बना के हावा है जो लिकेज करना लगता है इसी वज़ा से यह टायर यहां से लिक करता है तो आप लोगों ने देखा कि इस टायर को खोल के और बीट की सफाई करके यानि जितना उसमें मिटी दूल कण है ब्रस एवं पानी की मदद से उसकी सफाई कैसे किया गया कि इस परकार हम तुब Windows टायर के विट से आकर लिकेज करता है तो इस परकार इसको हम बनाते हैं और बनाके हीर इसको केमीकल की मदद से यानि वीट के तारो तरफ केमीकल को लगाके इसको सेट करते हैं यान हवा देते हैं एक केमिकल लगाने से यह होता है कि बीट बैठने में मदद मिलता है बीट जल्दी बैठता है और लिकेज होने की चांस भी नहीं रहता है इस प्रकार यह टायर बन के फोरफिट हो गया है अब इसमें सिर्फ हावा डालना है और हावा डालके कि पानी की मदद से फिर इसको चेक करेंगे बीट के चारो तरफ पानी डालके धीरे-धीरे घुमा के देखेंगे कि लिकेज बंद हुआ है है या नही ऐसे इसे ऊफा साइट से जो लिकेज करता है इसका ये सर्थिया इलाज है जीस तरह से ये बना इसी ठांग से इसको बनाया जाता है और लिकेज बन भी हो जाता है कि चलिए अब इसको हवा डालते हैं हम हवा डाल के फिर इसको चेक करके देखते हैं इसे इसमें हवा भी हो गया है इसमें 40 रहता है 40 हवा रखने में इसमें हुआ है हावा 40 हो गया है इसको पानी मदद से अब देखेंगे इसको कि अगये तो कि इस ठीक है कि कहीं भी नहीं है लिकेज नहीं है बंद हो गया है इस साइड भी देखेंगे इस साइड भी ठीक है बिल्गुल ठीक हो गया है फोर फीट हो गया है अब लिकेज नहीं है अब यह टायर बंद के हो गया है रेडी आप लोगों ने इस वीडियो को वाच किया बहुत बहुत धन्यवाद अगर यह वीडियो आप लोग को जरा सा भी अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट, सेयर, एम्स चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जय हिंद। क którą बंचकर जरूर करें जरूर को सब्सक्राइब जरूर कि आप लोगों जरूर करें जरूर करें जरूर करेंग।